हे गाइज, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी भली भांति अवगत हैं कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में सफाई कर्मचारी के पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसका फॉर्म कैसे भरना है मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको video बनाकर जानकारी उपलब्ध करवा दिया है। उस video में मैंने आपसे वादा किया था कि आप में से काफ़ी सारे लोग अगर कमेंट करके कहेंगे कि इसका सिलेक्शन कैसे होगा तो उस पर हम एक video बनाएंगे और आपको बताएंगे कि अगर आप भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में सफाई कर्मी के रूप में भर्ती होना चाहते हैं तो फॉर्म को भर रहे हैं या फिर भरने वाले हैं तो आपका सिलेक्शन कैसे होगा। तो सिलेक्शन के रिगार्डिंग हम बात करेंगे। इसके साथ ही साथ जो इसका बेसिक जानकारी है, जैसे कि कितना पदों पे भर्ती होगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, उम्र सीमा क्या है, आवेदन शुल्क कितना देना है, कब से लेकर कब तक फॉर्म फिल होगा, सैलरी कितना मिलेगा और सिलेबस रिगार्डिंग हम बात करेंगे कि आपका जो है सिलेक्शन किस तरह से होने वाला है। ठीक है, तो प्लीज़ video शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और video थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। सबसे पहले हम फॉर्म फिल करने का जो डेट है उसको समझ लेते हैं। तो बीस बारह दो हज़ार तेईस से इसका आवेदन जो है शुरू कर दिया गया है और आप 9 जनवरी 2024 तक ऑनलाइन मोड में फॉर्म को भर सकते हैं। फॉर्म कैसे भरना है उसके रिगार्डिंग हमने आपको जानकारी उपलब्ध करवा दिया हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक उपलब्ध करवा देंगे, जिसके माध्यम से जाकर उस video को देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि आपको जो है फॉर्म कैसे भरना है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि कितने पदों पे भर्ती होगी। तो चार सौ चौरासी पदों पे आपका भर्ती होगी, जिसमें अलग-अलग स्टेट रखे गए हैं। ठीक है, कहीं से भी आप आते हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। हालांकि वहाँ का जो लोकल लैंग्वेज होता है, ठीक है, वो आपको पता होना चाहिए, तभी जो है फॉर्म को भरिएगा, क्योंकि इसमें जो है लोकल लैंग्वेज टेस्ट भी होता है। हम आगे उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो अगर आपने दसवीं पास कर लिया हुआ है, चाहे आप किसी भी बोर्ड से पास किए हैं, केवल पास होना चाहिए। और ये आपका जो है एक डेट रखा गया है, डेट मैं एग्जैक्ट यहाँ पे याद नहीं कर पा रहा हूँ। ठीक है, तो आप फॉर्म भरेंगे ना तो उस समय आपको वहाँ पे मेंशन कर दिया जाता है कि आपका जो मैट्रिक है ना इस डेट तक, मतलब 2023 तक जो है कंप्लीट है, तो फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद हम उम्र सीमा की बात करें तो आपका उम्र जो है अठारह से छब्बीस साल के बीच में होनी चाहिए। इसमें छूट भी मिल जाएगा। काफ़ी सारे आवेदक ऐसे हैं ना कि जिनका उम्र जो है एक्सपायर कर गया होगा, तो अगर आप ओबीसी से आते हैं तो आपको तीन साल का उम्र सीमा में छूट मिल जाएगा, और एस सी एस टी हैं तो आपको पाँच साल मिल जाएगा। तो आपका उम्र जो है इस क्राइटेरिया के अंतर्गत अगर है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। आवेदन तिथि हमने बता दिया हुआ है यहाँ पे, और सैलरी के रिगार्डिंग हम लास्ट में बात करेंगे कि आपको जो है कितना सैलरी मिलेगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसमें आपका सिलेक्शन किस प्रकार से होगा। ठीक है, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग जानना चाह रहे हैं, फॉर्म भर रहे हैं और कुछ लोग फॉर्म भरे भी हैं। तो सिलेक्शन की हम बात करें, जैसे कि चयन प्रक्रिया की हम बात करें, तो इसमें जो है सबसे पहले आपका लिखित परीक्षा होगा। अब आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि सफाई कर्मी के लिए लिखित परीक्षा होगा। जी हाँ दोस्तों, सफाई कर्मी के लिए आपका लिखित परीक्षा होगा और आपका जो परीक्षा होगा आई बी P S के माध्यम से कराया जाएगा, क्योंकि फॉर्म जो है इसी के माध्यम से फिल कराए जा रहे हैं, तो परीक्षा भी आपका इसी के माध्यम से कंडक्ट करवाए जाएंगे। ठीक है, समझ में आ गया। और आई बी पी एस के बारे में आप सभी जानते हैं किस प्रकार की क्लर्क की भर्ती हो गया, पी ओ का भर्ती हो गया, मतलब बैंक में जो भी भर्ती होता है ना आई बी पी एस के माध्यम से ही निकाली जाती है, भर्ती होता है। तो इसका भी भर्ती यही करा रहा है। लिखित परीक्षा में आपका जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, बहुविकल्पीय, जिसमें आपको क्वेश्चन मिलेगा, उसका चार विकल्प मिलेगा, जिसमें आपको सिंपल सा उसका एक विकल्प टिक करना होगा जो भी सही होगा। क्वेश्चन की हम बात करें तो सत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको जो है नब्बे मिनट मिलेगा, मतलब नब्बे मिनट डेढ़ घंटा का जो है समय मिलेगा, सत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसमें किसी प्रकार की निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा जहाँ तक मैं समझता हूँ। ठीक है, तो लिखित परीक्षा आपका सत्तर क्वेश्चन का होगा, नब्बे मिनट मिलेगा। अब इसका सिलेबस क्या रहेगा समझ लीजिए। देखिए सबसे पहले तो ये थे स्टैंडर्ड का जो है आपका लेवल का क्वेश्चन रहेगा, तो इसमें हम जीके जीएस की बात कर लेते हैं पहले। देखिए जीके जीएस से आपका बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ से बीस क्वेश्चन, रीजनिंग से बीस क्वेश्चन और फिर आपका इंग्लिश से दस क्वेश्चन, टोटल जो है सत्तर क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको नब्बे मिनट मिलेगा। ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो इस तरह से आपको जो है एग्जाम में बैठना होगा। एग्जाम में बैठने के बाद जो भी इस एग्जाम में बैठेंगे इसमें से वैकेंसी के चार गुना अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होगा लोकल लैंग्वेज टेस्ट के लिए, क्योंकि इसमें आप सभी जानते हैं कि लोकल बैंक में आपको काम करना होगा। तो जहां भी आप फॉर्म भरेंगे जिस भी स्टेट के लिए, तो वहां का जो लोकल लैंग्वेज है नोटिफिकेशन में दिया गया है और कौन से स्टेट में कौन से कैटेगरी में कितनी भर्ती निकाली गई है उसकी जानकारी जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाकर देख सकते हैं। उसको मैंने फॉर्म फिल करने वाला video में कवर किया हुआ है, फिर नोटिफिकेशन का हमने लिंक भी दिया हुआ है जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं। तो कहने का मतलब कि चार सौ चौरासी जो है भर्ती निकाली गई है। ठीक है, तो इंटू आप चार से करेंगे तो उन्नीस सौ छत्तीस लोगों का सिलेक्शन होगा। इसमें जो लोग बैठेंगे ना उसमें से उन्नीस सौ छत्तीस अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होगा लोकल लैंग्वेज टेस्ट के लिए। ठीक है, अब इसमें क्या होगा कि तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको तीस मिनट मिलेंगे, तीस मिनट यहाँ पे मिलेंगे। इसमें जो लोग क्वालिफाई करेंगे ना उनका ही सिलेक्शन होगा फाइनल के रूप में। ठीक है, फाइनल उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो समझ में आ गया, लिखित परीक्षा होगा, सत्तर क्वेश्चन होगा, नब्बे मिनट मिलेंगे, एट स्टैंडर्ड का जो है आपका क्वेश्चन का लेवल रहेगा। सिलेबस की बात करें तो जीके जीएस से बीस, मैथ से बीस, रीजनिंग से बीस, इंग्लिश से दस, टोटल सत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, नब्बे मिनट आपको मिलेगा। इसमें जो लोग बैठेंगे उसके चार गुना अभ्यर्थियों का जो है सिलेक्शन होगा लोकल लैंग्वेज टेस्ट के लिए, जिसमें तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तीस मिनट मिलेंगे। इसमें जो लोग पास होंगे उनका यहाँ पे मेरिट बनाकर सिलेक्शन कर दिया जाएगा। तो मैंने ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया। कोई भी डाउट आपके मन में है तो आप नीचे कमेंट्स में कमेंट करिएगा, उसको हम सुलझाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हम सैलरी की बात कर लेते हैं कि आपको सैलरी कितना मिलेगा।
ठीक है, क्योंकि सैलरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोग तो पहले ही कह रहे हैं कि सफाई कर्मी की भर्ती में भाई एग्जाम ले रहा है, बताइए अब सफाई कर्मी बनने के लिए भी हमें एग्जाम देना होगा, तो हाँ आपको एग्जाम देना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं सैलरी भी पता होना चाहिए। तो इसका बेसिक बेसिक सैलरी की हम बात करें तो अठारह हज़ार है और सब मिला जुला कर आपको जो है इन हैंड चौबीस हज़ार रुपया मिलेगा, ठीक है। और ये आपका जो है पूरी तरह से सरकारी नौकरी है सफाई कर्मी की, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है भर्ती निकाली गई है। और बाकी इसका जो फॉर्म वगैरह वगैरह फिल करना है, कैसे फिल करना है, मैंने तो ऑलमोस्ट आपको video बना ही दिया है, तो उस video को आप देख लीजिएगा। बाकी मैंने सभी चीज़ों को कवर करने की कोशिश किया हुआ है। कुछ भी अगर छूट रहा है, कुछ आपको पूछना है तो नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और फॉर्म भरने से पहले मेरा सलाह रहेगा कि एक बार नोटिफिकेशन को रीड आउट कर लीजिएगा, ठीक है, तभी फॉर्म को भरिएगा, क्योंकि उसमें स्टेट वाइज जो है भर्ती की जानकारी दी गई है, तो उस स्टेट का आपका लोकल लैंग्वेज भी पता होना चाहिए और स्टेट के अंतर्गत जो है रीजन भी दिया गया है, ठीक है। तो उस रीजन से आते हैं तो फॉर्म को भरेंगे। आप किसी भी स्टेट के लिए फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको पता होना चाहिए, क्योंकि तीस नंबर का आपका लोकल लैंग्वेज भी टेस्ट होगा, इसमें क्वालिफाई नहीं करेंगे तो फिर आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा। उम्मीद है समझ में आया होगा, तो प्लीज़ video को लाइक करिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।